प्रिय दोस्तों, प्रभु यीशु के नाम में नमस्कार। शास्त्री जॉन्सन सी फिलिप के बाइबिल प्रवचन माला में मैं आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ। शास्त्री जी बाइबिल के हर पहलू पर बहुत ही सरल एवं सहज भाषा में प्रवचन के लिए जगत प्रसिद्ध हैं। उनका कोई भी प्रवचन आपसे छूट न जाए, उसके लिए इस पाठ्यमाला को SCRIBE कर लें। SCRIBE करना बहुत ही आसान है। इस video के नीचे एक SCRIBE बटन दिखता है, पहले उसे क्लिक कर दें। उसके बाद उसके पास जो घंटी का निशान दिखता है उसे क्लिक कर दें। बस हो गया काम। अब जैसे ही हम कोई नया video पोस्ट करेंगे तो आपको अपने आप सूचना मिल जाएगी।
आज परमेश्वर ने इस तरह का जो एक और मौका दिया उसके लिए मैं प्रभु का शुक्रगुजार हूँ। पिछले हफ्ते हमने नीति वचन चौदहवें अध्याय के पहले पद का अध्ययन आरंभ किया था। हम उसे कंप्लीट नहीं कर पाए थे। नीति वचन चौदह का पहला पद हमको याद दिलाता है, हर एक बुद्धिमान स्त्री अपने घर को बनाती है पर मूढ़ स्त्री उसको अपने ही हाथों से ढा देती है। हमने इस पद के पहले आधे को देखा था और उस आधे के अध्ययन के समय एक विशेष बात जो मैंने आपको याद दिलाई थी वो ये है कि एक परिवार में माँ बाप चार प्रकार के हो सकते हैं। पुरुष और स्त्री दोनों ही आत्मिक हो। नंबर दो, पुरुष और स्त्री दोनों ही अनात्मिक हों। तीन, पुरुष आत्मिक हो, स्त्री अनात्मिक हो। चार, स्त्री आत्मिक हो, पुरुष अनात्मिक हो। इन चारों में जिस परिवार में स्त्री पुरुष दोनों ही अनात्मिक होते हैं वहां शत प्रतिशत संभावना इस बात की है कि बच्चे भी अनात्मिक होंगे, क्योंकि पैदाइश से उनको जो नमूना मिला है वो आत्मिकता के विरुद्ध है। पुरुष और स्त्री दोनों ही आत्मिक हों, यदि माँ बाप दोनों ही आत्मिक हो तो संभावना इस बात की है कि साठ से अस्सी प्रतिशत बच्चे आत्मिक निकलेंगे। किसी भी परिवार में शत प्रतिशत बच्चों का आत्मिक निकलना बहुत मुश्किल होता है, खासकर इक्कीसवीं शताब्दी में।
तो यदि माँ बाप दोनों अनात्मिक हों, बच्चे निश्चित रूप से अनात्मिक होंगे। माँ बाप दोनों आत्मिक हों तो 60 से 80 प्रतिशत संभावना है कि बच्चे आत्मिक होंगे। लेकिन 10 से 20 प्रतिशत संभावना हमेशा बनी रहती है कि बच्चे अनात्मिक हो जाएँगे। ये एक बहुत बड़ा खतरा है, लेकिन पवित्र बाइबल में जो चार हज़ार साल का इतिहास है और उसके अलावा पिछले दो हज़ार साल का चर्च का या मसीही मंडली का जो इतिहास है, वो इस बात को कंफर्म करता है कि माँ बाप दोनों ही आत्मिक हों तो भी 10 से 20 प्रतिशत बच्चे अनात्मिक हो जाते हैं, क्योंकि दुनिया सुबह से शाम तक, उनके जागने के समय से उनके सोने के समय तक दुनिया उनको फंसाने के लिए जाल बिछाए बैठ, बैठी है। हाँ, उसके बाद आते हैं दो केसेस, विशेष केस। पिता आत्मिक है, माँ अनात्मिक है। दूसरा केस, आ, पिता आत्म, आ, पि, पहला पिता आत्मिक है, माँ अनात्मिक है। दूसरा केस, पिता आत्मिक है, पिता अनात्मिक है, माँ आत्मिक है। इन दोनों के बारे में बहुत अधिक अध्ययन किया जा चुका है और ये सारे अध्ययन इस बात को बताते हैं कि यदि पिता आत्मिक हो लेकिन माँ अनात्मिक हो तो शत प्रतिशत बच्चे अनात्मिक हो जाते हैं। इसका कारण यह है कि पैदाइश के समय से बच्चे पिता की तुलना में माँ के संपर्क में रहते हैं। भले ही परिवार पिता के आसपास केंद्रित हो, लेकिन बच्चे चूँकि अपना अधिकतर समय, खासकर पैदाइश से लेकर आने वाले बहुत सारे साल, चूँकि बच्चे माँ के साथ समय बिताते हैं, इसलिए भले ही पिता कितना भी आत्मिक हो, माँ यदि अनात्मिक हो तो ऑलमोस्ट शत प्रतिशत बच्चे अनात्मिक निकलते हैं। लेकिन यदि पिता अनात्मिक हो और माँ आत्मिक हो तो बचपन से माँ का जो असर बच्चों के ऊपर होता है, उसके कारण घर में एक अनात्मिक नमूना है पिता का, एक आत्मिक नमूना है माँ का, संभावना 60 से 80 प्रतिशत इस बात की है कि बच्चे आत्मिक निकलेंगे। 10 से 20 प्रतिशत बच्चे हर परिवार में अनात्मिक निकलते हैं। याद रखें, अदन की वाटिका से लेकर शैतान जाल बिछाता आया है और अच्छे से अच्छे मसीही परिवारों में भी अच्छी से अच्छी तामिल, अच्छी से अच्छी आत्मिक शिक्षा देने के बावजूद कुछ बच्चे, 10 से 20 प्रतिशत बच्चे परमेश्वर का रास्ता और परमेश्वर का वचन छोड़कर गलत रास्ते पर चले जाएँगे। तो ये जो चार प्रकार के कैटेगरीज मैंने आपको बताई हैं, ये इस बात को दिखाता है कि एक परिवार में भले ही परिवार पर नियंत्रण पिता का हो, लेकिन परिवार में यदि बच्चों को आत्मिक होना है तो पिता की तुलना में माँ का असर अधिक होता है। पैदाइश के बाद उसको दूध पिलाते हैं, वहाँ से लेकर माँ अपने बच्चों के साथ अधिक समय बिताती है, इसलिए माँ का असर बहुत होता है। इसके एक उदाहरण यदि मैं दूँ तो बच्चे बहुत सारे परिवारों में, बल्कि अधिकतर परिवारों में बच्चे यदि कोई चीज चाहते हैं तो वो पिता के समक्ष रखने के बदले माँ से जाकर रिक्वेस्ट करते हैं कि मम्मी हमको ये चाहिए, हमको कॉपी चाहिए, पेंसिल चाहिए, बस्ता चाहिए, जूते चाहिए, कपड़े चाहिए। वहाँ से लेकर आगे उनके जीवन में जब वो कॉलेज चले जाते हैं तब भी जो बातें हैं वो अक्सर माँ को पहले बताते हैं और माँ से कहते हैं कि मम्मी तुम जो है पापा से कह के ये काम करवा दो। तो इसलिए आरंभ में ही मैं याद दिलाना चाहता हूँ कि मसीही परिवार में भले ही पिता परिवार का नायक हो, भले ही वो परिवार का सर हो, लेकिन बच्चे किस दिशा में जाएँगे इसके ऊपर पिता से अधिक असर माँ का होता है। इस बात को हम विशेष ख्याल रखें और इस पृष्ठभूमि को देखकर या इस पृष्ठभूमि के को मन में रखकर उस पद को फिर से देखें तो प्रभु का वचन स्त्रियों को दो कैटेगरी में बांटता है, बुद्धिमान स्त्री और मूढ़ स्त्री। नीति वचन इस विषय पर बहुत अधिक बोलता है, बहुत अधिक बोलता है। और नीति वचन 31 तो हर स्त्री को बार-बार पढ़ना चाहिए, जिससे कि उसमें जो पाठ दिए गए हैं उसको वो बिल्कुल अपने मन में रख सके।
प्रभु ने मदद की तो कभी हम उसका अध्ययन करेंगे, लेकिन उसके पहले एक बात और मैं बताऊँ। नीति वचन जो कि बच्चे को सही रास्ते पर जाने का मार्ग देता है, पवित्र आत्मा की प्रेरणा के द्वारा लिखी गई पुस्तक, उसमें नीति वचन अपने आप को माँ के रूप में प्रेजेंट करता है। क्यों? नीति वचन के आरंभ में हम देखते हैं, मैं अपने पिता का बेटा था, पिता ने मुझे शिक्षा दी, ये सब कुछ कहा गया है। लेकिन नीति वचन में सबसे अधिक बार नीति वचन की पुस्तक अपने आप को माँ के रोल में प्रस्तुत करता है। क्यों? इसका भी कारण यही है, बच्चों के ऊपर, उनके नैतिक जीवन पर, उनके आत्मिक जीवन पर, उनके सांसारिक जीवन पर पिता की तुलना में माँ का असर सबसे अधिक होता है। पिता का प्रभाव बच्चों के ऊपर बाद में आता है। नींव माँ डालती है, नींव के ऊपर माँ निर्माण करती है। एक समय के बाद जो है पिता का रोल आरंभ होता है, इस बात को याद रखें। तो स्त्री का जो रोल है परिवार में, उसके आधार पर प्रभु का वचन स्त्री को या तो बुद्धिमती स्त्री कहता है या मूढ़ स्त्री कहता है। पिछले हफ्ते मैंने आपको ये बात याद दिलाई थी कि हम में से हर व्यक्ति के लिए ये जरूरी है, बहुत जरूरी है कि हम ये देखें, खासकर बहनों के लिए जरूरी है, आज यदि हम परमेश्वर के सामने खड़े हैं तो परमेश्वर हमको बुद्धिमती स्त्री कहेंगे या मूढ़ स्त्री कहेंगे। जितनी बहनें सुन रही हैं वे अपने आप को जरा जांच कर देखें, आपके बारे में परमेश्वर क्या कहेंगे। देखिए, एक दिन हम सबको परमेश्वर की उपस्थिति में खड़ा होना पड़ेगा, तब हमारा न्याय होगा। इस न्याय के बारे में पहला कुरिन्थियों तीसरा अध्याय और इब्रानियों की पत्री छठा अध्याय विस्तार से बताते हैं। कई लोगों को ये गलतफहमी है कि एक बार उद्धार हो गया फिर कोई न्याय नहीं होगा। ये एक बड़ी भारी गलतफहमी है। एक बार उद्धार हो गया है इसलिए आपको नरक नहीं भेजा जाएगा, लेकिन न्याय होगा।
और ये बहुत विस्तार से पहला कुरिन्थियों तीन और इब्रानियों की पत्री छह में बताया गया है कि न्याय होगा। उस न्याय के समय मेरी प्रिय बहनों, आपके बारे में क्या कहा जाएगा? आपको बुद्धिमती स्त्री लेबल दिया जाएगा या मूढ़ स्त्री लेबल दिया जाएगा? बहुत केयरफुली अपने स्वयं के बारे में सोचें और मूल्यांकन करें। परमेश्वर ने हमको परिवारों में इसलिए रखा है कि हम परिवार का निर्माण करें। पिता की भी ज़िम्मेदारी है, माता की भी ज़िम्मेदारी है, लेकिन ये पद माँ की ज़िम्मेदारी पर फोकस करता है और ये पद इस बात को बताता है कि बुद्धिमान स्त्री अपने घर को बनाती है, जिसका मतलब है एक बुद्धिमती स्त्री अपने पति को सही दिशा में जाने के लिए मदद करती है। प्रभु का वचन उत्पत्ति की पुस्तक में स्त्री के बारे में कहता है कि मैं उसके लिए उचित सहायक बनाऊँगा। हमारी भाषा में सहायक सुन के ऐसा लगता है जैसे कोई नौकर बनाऊँगा, ऐसा नहीं है। वहाँ सहायक का मतलब है एक ऐसा व्यक्ति जो पति के साथ हर चीज़ में उसके साथ सहयोग करे। इवन पति सही दिशा में जाए, इसके लिए स्त्री का सहयोग बहुत अधिक ज़रूरी है। मैं चूँकि एक प्रचारक हूँ, इस कारण ऐसे बहुत सारे भाइयों को जानता हूँ जिन्होंने प्रभु को ग्रहण किया, लेकिन उनकी पत्नी ने प्रभु को ग्रहण नहीं किया, इसलिए बहुत मुसीबत में है। चर्च आते हैं, घर जाके झगड़ा मोल लेना या झगड़ा फेस करना पड़ता है। प्रेयर मीटिंग में आते हैं तो घर पे झगड़ा फेस करना पड़ता है। सीधे मुँह पत्नी बात नहीं करती है। एक पुरुष यदि चाहे कि वो एक आत्मिक जीवन बिताए तो उसमें स्त्री का सहयोग बहुत बहुत ज़रूरी होता है। इवन मैं जिस चर्च में जाता हूँ, यहाँ मैंने ऐसे कई, यहाँ कई भाई लोग हैं जिन्होंने प्रभु को ग्रहण किया लेकिन उनकी पत्नियों ने नहीं ग्रहण किया, इसलिए उनकी जो मुसीबत है वो मैं नियमित रूप से देखता हूँ। तो बुद्धिमती स्त्री अपने पति को सही दिशा में जाने के लिए मदद करती है।
और यहाँ मोड़ स्त्री की ओर जाने के पहले मैं एक चीज याद दिलाना चाहता हूँ, खासकर माँ बाप को, कि जब हमारे बच्चों की शादी की बात आती है, तब लड़कों के लिए जब किसी लड़की को चुनने की बात आती है तो भारतीय परिवारों में रंग और रूप परिवार को देखकर शादी करवाई जाती है, जबकि शादी के लिए पहला मानदंड, मैं अभी सिर्फ स्त्रियों के बारे में बात कर रहा हूं, पुरुषों के लिए भी मानदंड है, लेकिन अभी हम स्त्री की बात कर रहे हैं, इसलिए पहला मानदंड ये होना चाहिए कि अपने लड़के के लिए जिस लड़की को हम देख रहे हैं, तलाश रहे हैं और जिसके बारे में बातचीत चल रही है, वो बुद्धिमती है क्या? बुद्धिमती से मतलब ये नहीं है कि वो इंटेलिजेंट है क्या। यदि कोई लड़की पहले क्लास से फर्स्ट क्लास आती है, बीएससी में भी फर्स्ट क्लास आई, एमएससी में फर्स्ट क्लास आई, तो उसका मतलब यह है कि वो इंटेलिजेंट है। इंटेलिजेंस और बुद्धिमती होना दोनों एक बात नहीं है। पिछले हफ्ते भी मैंने ये बात बताई थी। संभावना इस बात की है कि यदि लड़की ओवर इंटेलिजेंट हो तो उसको कभी भी अपने आत्मिक जीवन को विकसित करने का समय ना मिला हो। इसलिए सिर्फ एक लड़की के मार्कशीट को देखकर यदि आप अपने बेटे की शादी करवा देंगे तो जिंदगी भर आप उस मार्कशीट को अपने गले लटकाए रहेंगे। इस बात की कोई गारंटी नहीं है कि वो बुद्धिमती होगी। इसलिए फिर से मैं याद दिलाना चाहता हूं, आज हम स्त्रियों के बारे में बात कर रहे हैं, इसलिए यहाँ जो माँ-बाप हैं वे इस बात का विशेष ख्याल रखें कि जब अपने बेटों के लिए पत्नियां चुनते हैं तब रंग रूप, पढ़ाई में जो पोजीशन है, ये सब देख के यदि आप शादी करवा देंगे तो इस बात की कोई गारंटी नहीं है कि आपके बेटे का जीवन खुश होगा। इसको खास मन में रखें। आपको सबसे अधिक महत्व जिस बात का देना चाहिए वो उसको उद्धार पाए born अगेन होनी चाहिए, ये तो मानी हुई बात है। उसके बाद जिस बात का ख्याल रखना है वो ये है कि ये लड़की बुद्धिमती है क्या, परिवार को सही रीति से चला लेगी क्या।
हर एक बुद्धिमान स्त्री अपने घर को बनाती है। मूढ़ स्त्री उसको अपने ही हाथों से ढा देती है। बुद्धिमान स्त्री के बारे में ये नहीं लिखा हुआ है कि वो अपने घर को अपने हाथों से बनाती है, ये मानी हुई बात है। लेकिन मूढ़ स्त्री के बारे में बोलते समय प्रभु के वचन ने अपने ही हाथों से ढा देती है, इसको क्यों जोड़ दिया है? इसको थोड़ा सा सोचना जरूरी है। इस प्रभु का वचन जब किसी चीज पर जोर देता है तो उसका मतलब यह है कि उस जोर दिए दी गई वस्तु का महत्व बहुत अधिक है। और यहाँ प्रभु का वचन दो चीजों पर जोर देता है। नंबर वन, स्त्री जो कि मूढ़ है। नंबर दो, ऐसी स्त्री अपने स्वयं के हाथों से ढा देती है। हम में से हर व्यक्ति जीवन में कुछ ना कुछ करना और पाना चाहता है। अच्छे विद्यार्थी, पढ़ाई लिखाई में अच्छे विद्यार्थी, वे नियमित रूप से अच्छे नंबर लाना चाहते हैं। जो नौकरी करते हैं वो प्रमोशन पाना चाहते हैं। जो जिनका जीवन खेल कूद या एथलेटिक्स के प्रति समर्पित है, वे हमेशा उसमें फर्स्ट, सेकंड या थर्ड लाने की कोशिश करते हैं। यदि हम कोई पेशा करते हैं, जैसे डॉक्टर हैं, वकील हैं, नर्स है, तो हम हमेशा ये कोशिश करते हैं कि उस पेशे में दूसरों की तुलना में हम एकदम उम्दा व्यक्ति हों। हम स्वयं जानते हैं कि हम जिन शहरों में रहते हैं, डॉक्टर का उदाहरण देता हूँ जो समझने में आसान है। जिस शहर में हम रहते हैं उस शहर में तमाम डॉक्टर होंगे। एक फिजिशियन को ले लीजिए, एक ही शहर में आपको इस तरह के फिजिशियन मिल जाएँगे जो एक कंसल्टेशन के लिए सौ रुपया लेते हैं, दूसरे मिलेंगे जो तीन सौ लेते हैं, ऐसे भी मिल जाएँगे जो हजार लेते हैं। क्यों?
सभी फिजिशियन हैं, सभी इलाज कर रहे हैं, लेकिन जब ये लोग इलाज करते हैं तब मरीजों को जो फायदा होता है उस फायदे के अनुसार उनकी डिमांड बढ़ती है। डॉक्टर स्वयं भी इस बात को जानता है कि मैं यदि 50 रोगी दिन भर में देख सकता हूँ तो 500 मेरे पास आने की कोशिश कर रहे हैं, जिसका मतलब है कि मेरा हाथ जम गया है और इसलिए वो अधिकतम वसूल करने की कोशिश करता है। क्यों? इसलिए कि उसने मेहनत की है और मेहनत करके अपने आप को एस्टैब्लिश किया है। लेकिन उसी शहर में आपको ऐसे डॉक्टर मिल जाएँगे जो पचास रुपए में भी इलाज करने को तैयार हो जाएँगे। क्यों? शायद इसलिए कि जिंदगी भर उन्होंने लापरवाही की। जब मेडिकल कॉलेज गए तो लापरवाही की, जैसे तैसे उनके प्रोफेसर लोगों ने लात मार के कॉलेज से पास करवा दिया। मैं इस तरह के कई विद्यार्थियों को जानता हूँ, मेडिकल कॉलेज के विद्यार्थी, जिन्होंने बोर्ड की परीक्षा के अलावा सारी प्राइवेट परीक्षाओं में जिनको धक्का देके अगले क्लास में भेज दिया गया, जिंदगी भर मेहनत नहीं की और एक बार मेडिकल प्रैक्टिस में आ गए तो उसके बाद कभी भी मुड़ के ये नहीं देखा कि मेडिसिन के जो क्षेत्र है उसमें क्या-क्या अनुसंधान हो रहा है, क्या-क्या नई बातें आई हैं, क्या-क्या नई दवाएँ आई हैं। ये लोग मेहनत करके अपने आप को बनाते हैं, इस कारण एक का डिमांड दूसरे की तुलना में ज्यादा हो जाता है। अंतर एक अपने स्वयं की मेहनत से अपने आप को ऊपर उठाता है, दूसरा व्यक्ति अपनी लापरवाही से अपने खुद के पेशे को और अपने डिमांड को खत्म कर देता है। मैं फिर से याद दिलाना चाहता हूँ, एक अपने स्वयं की मेहनत से अपने आप को ऊपर ले जाता है, एक अपनी लापरवाही से अपने ही पेशे को या अपने डिमांड को खत्म कर देता है। यह है अपने हाथों से ढा देने का एक उदाहरण। दूसरा उदाहरण मैं अपने पेशे से देना चाहता हूँ। आप लोग जानते हैं कि मेरी पृष्ठभूमि टीचिंग की है। मैंने चंबल इलाके के ग्वालियर में अपना पेशा आरंभ किया था। सबसे पहले उसी स्कूल में मैंने टीचर के रूप में काम किया जहाँ मेरी खुद की पढ़ाई हुई थी, जहाँ से मैंने हायर सेकेंडरी पास की थी।
उसके बाद कुछ साल यूनिवर्सिटी में मैं विजिटिंग प्रोफेसर रहा। मैं स्कूल की बात आपको बताना चाहता हूँ। एमएससी करके तीन साल बाइबल स्कूल ट्रेनिंग वगैरह लेने के बाद मैंने जिस स्कूल से हायर सेकेंडरी पास की थी उसी स्कूल को ज्वाइन किया। उसके पीछे कारण था। उसके मैंने जो ज्वाइन किया उसके पहले साल फिजिक्स में तेरह अध्यापक बदल गए। प्राइवेट स्कूल था, एक को अपॉइंट किया, महीने भर भी वो नहीं टिका, भाग गया। दूसरे को अपॉइंट किया, वो भाग गई। तेरह अध्यापक उस स्कूल को छोड़कर भाग गए। जब स्कूल वालों को पता चला कि वो मैं शहर में वापस पहुँच गया हूँ, तो बाकायदा प्रिंसिपल और वाइस प्रिंसिपल मेरे घर आए। उन्होंने मुझसे कहा, ये तुम्हारा स्कूल है, इसकी हालत बड़ी खराब हो रही है, फिजिक्स में लोग टिक नहीं रहे हैं, और इसलिए भले ही तुम किसी और पेशे में जाने की सोच रहे हो, यह तुम्हारा अपना स्कूल है, जरा हम लोगों की मदद कर दो। स्कूल से मेरा स्नेह बहुत ज्यादा है, तब भी था अब भी है। मैंने तुरंत जाके ज्वाइन कर लिया। मेरे ज्वाइन करने के पहले नाइन्थ, टेंथ और इलेवेंथ में फिजिक्स में तीस प्रतिशत विद्यार्थी पास होते थे। मेरे ज्वाइन करने के बाद ये जो तीस प्रतिशत है, ये पंचानवे प्रतिशत से अधिक पहुँच गया। सवाल यह है कि मेरे, मुझसे पहले जो तेरह लोग आए थे और मैं, हम सभी एमएससी थे। उस समय मैं सिर्फ एमएससी था, हम सभी एमएससी थे, हम सभी फिजिक्स में एमएससी थे। जब सभी फिजिक्स में एमएससी थे तो ये तेरह लोग सर पे पैर रख के वहाँ से क्यों भाग लिए? इसलिए भागे कि फिजिक्स में, मैं इसलिए ये विस्तार से बता रहा हूँ क्योंकि इनमें से कई अध्यापकों को मैं जानता हूँ।
बाद में जब मेरे आने के बाद स्कूल में स्थिति अच्छी हो गई तो एक और वैकेंसी जब आई तब इन्हीं में से कई लोग दोबारा आए इंटरव्यू के लिए, मैंने ही इंटरव्यू लिया। और उन लोगों से जब पूछा पाछा तब पता चला कि इन लोगों के साथ परेशानी क्या है। परेशानी यह है कि अध्यापक बनना चाहते हैं, लेकिन जो विषय पढ़ाना है उसको पढ़ने की कोशिश नहीं करते। और उनसे फिजिक्स में कुछ भी पूछो उत्तर जीरो। इन लोगों ने एमएससी तो कर लिया, लेकिन अपने ही हाथों से विषय के ज्ञान को, विषय को पढ़ाने की जो कैपेसिटी है उसको नष्ट कर दिया। कैसे नष्ट किया? एमएससी का जो फाइनल एग्जाम है वो देने के बाद फिजिक्स की किताब को कभी भी मुड़ के नहीं देखा, कभी भी मुड़ के नहीं देखा। मुझे अच्छी तरह से याद है, इंटरव्यू लेते समय एक जो अपने आप को बड़ा तीस मार खां समझता था, उससे मैंने कहा कि भैया तुम फिजिक्स पढ़ाना चाहते हो, फिजिक्स में वो न्यूटन के नियम हैं, सभी लोग जानते हैं न्यूटन के तीन नियम फिजिक्स में पढ़ाए जाते हैं और आजकल तो शायद आठवीं नवीं में पढ़ा देते हैं। न्यूटन के तीन नियम हैं, जरा तीसरा नियम तो बताओ। तो उसने किताब से जो रट रखा था वो बता दिया। मैंने कहा कि अच्छा अब उसके बारे में फलाना प्रश्न है, उसका तो उत्तर दो। तो वो आगा पीछा देखने लगे। मैंने कहा कि भाई कौन सी किताब से तुम फिजिक्स पढ़ते थे? उसने कहा कि फलानी किताब। मैंने कहा कि उस किताब में मैंने अभी जो प्रश्न पूछा है इसका उत्तर विस्तार में दिया हुआ है। तो बोला कि सर एमएससी के एग्जाम के बाद मैंने तो किताब कभी मुड़ के देखने की कोशिश नहीं की। एग्जैक्टली, आप अध्यापक बनना चाहते हैं, फिजिक्स पढ़ना चाहते हैं, लेकिन आप स्वयं किताब खोल के देखना नहीं चाहते। ये किसी और ने आपके विरुद्ध नहीं किया है, आपने स्वयं अपने विरुद्ध ये काम किया है। किसी भी पेशे में चले जाइए, किसी भी पेशे में जिसमें मां होना भी एक पेशा ही है, एक बहुत बड़ा कॉल है जीवन में, एक बहुत बड़ी बुलाव बुलाहट है। पिता होना भी एक बहुत बड़ा कॉल है, एक बहुत बड़ी बुलाहट है।
बुलाहट तो है, लेकिन उसके लिए काम करने के लिए तैयार नहीं है, बुद्धि के साथ सोचने के लिए तैयार नहीं है। इसलिए प्रभु का वचन कहता है कि मूढ़ स्त्री अपने ही हाथों से उसको ढा देती है। शादी कर ली, बच्चे पैदा कर दिए, लेकिन बच्चों के पालन पोषण के लिए जो कुछ करना है उसकी तरफ कोई ध्यान नहीं है। ऐसी बहुत सारी बहनें हैं जो सुबह से लेकर शाम तक का समय पर निंदा में बिताती हैं, गॉसिप। और अब तो ये और आसान हो गया है क्योंकि मोबाइल हर एक के हाथ में है। मैं यकीन दिलाना चाहता हूं, यहाँ लोगों को कोई अनुमान नहीं है कि मोबाइल के आने के बाद समाज में कितना बदलाव हुआ है। मैं जब एमएससी में पढ़ता था उस समय यदि आपको एक, उस समय मोबाइल तो होते नहीं थे, मैं 1978 की बात कर रहा हूं। उस समय आपको एक टेलीफोन कनेक्शन चाहिए तो एप्लीकेशन देने के 10-10, 12-12 साल के बाद कनेक्शन मिलता था। उस समय तो, और उसके अलावा कॉल के नंबर से पैसा देना पड़ता था। आज अपना आधार कार्ड लेकर किसी भी दुकान में चले जाइए, मोबाइल खरीद लीजिए, सिम कार्ड तुरंत वो लोग दे देंगे, आधार वगैरह नोट कर लेंगे और आप घर पहुंचे इसके पहले वो नंबर एक्टिवेट हो जाएगा। और 300 रुपए देकर यदि आप महीने भर का सिम चार्ज करवा लेते हैं तो उस पर आप असीमित कॉल कर सकते हैं। इसका सभी लोगों के ऊपर असर हुआ है। स्त्रियों के ऊपर असर यह हुआ है कि उनमें पर निंदा में दिलचस्पी रखने वाली स्त्रियों को सुबह से शाम तक दूसरों के साथ पर निंदा में समय बिताने के लिए फूटी कौड़ी एक्स्ट्रा देने की जरूरत नहीं है। आप पूछेंगे कि शास्त्री अंकल आपने अभी पर निंदा की बात क्यों की, वही मैं बताता हूं।
हम जो करते हैं उसका असर बच्चों के ऊपर होता है। इस बात को विशेष याद रखें। तो जो माँ सुबह से शाम तक मोबाइल पर या अड़ोसियों पड़ोसियों के साथ पर निंदा में समय बिताती है, यदि वो चाहे कि उसकी बिटिया संत बन जाए, आत्मिक जीवन में बहुत बड़ी संत बन जाए, यह संभव नहीं है। अपने स्वयं के हाथों से वो अपनी बिटिया का जीवन बर्बाद कर रही है। माँ की देखा देखी बिटिया भी वही करने लगेगी। माँ थोड़ी बहुत मेच्योर है, इसलिए परनिंदा करेगी तो अभी एक सीमा है। बेटी क्या करेगी? बेटी के हाथ में जब मोबाइल आएगा तब वो पचास बॉयफ्रेंड कर लेगी, उन सबसे बात करेगी, वे लोग उसका दिमाग खराब कर देंगे। ये आज लाखों मसीही परिवारों में हो रहा है। माँ को परनिंदा से फुर्सत नहीं है और इसलिए बिटिया को रोमांटिक चर्चाओं से फुर्सत नहीं मिलती है। मूढ़ स्त्री अपने ही हाथों से अपने परिवार को बर्बाद कर देती है का एक उदाहरण है। इसके अलावा भी पचासों उदाहरण है, लेकिन ये जो एक उदाहरण है इसके बारे में हमें बहुत गंभीरता से सोचना चाहिए। टेक्नोलॉजी इतना विकास कर चुकी है कि आजकल तो भिखारी भी मोबाइल लेके चलते हैं। एक दूसरे को इन्फॉर्म करते हैं कि इस जगह भीख ज्यादा है, भीड़ ज्यादा है, मैं अकेले जो है वो पैसा कलेक्ट नहीं कर पा रहा, इसलिए तू भी आ जा, तू भी जो है सड़क के उधर बैठ जा, काफी पैसे हो जाएँगे। ये जो उपकरण है इसने स्त्रियों को बर्बाद करने में एक बहुत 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 बड़ा रोल अदा किया है, कर रहा है और करता रहेगा। दुनिया बहुत चालाक है, वो भी इस बात को जानती है कि जो घर बैठी स्त्रियाँ हैं, जो नौकरी नहीं करती, और आज भी भारत में विवाहित स्त्रियों में घर बैठी स्त्रियों की संख्या नौकरी करने वाले स्त्रियों की तुलना में अधिक है। दुनिया इस बात को जानती है और इसलिए दुनिया क्या करती है कि ये जो घर बैठी स्त्रियाँ हैं इनको लक्ष्य बनाकर प्रतिदिन हजारों और लाखों नए नए आकर्षक प्रोग्राम्स तैयार करते हैं और जिस तरह से शराबी को शराब का नशा हो जाता है, उसी तरह से स्त्रियों को मोबाइल का नशा हो जाता है। आप पूछेंगे कि शास्त्री अंकल आ, ये कहने के पीछे कुछ कारण है क्या? बिल्कुल है। मैं चूंकि तमाम मीटिंग्स में जाता रहता हूँ, तमाम तरह के लोगों से मिलता रहता हूँ, उनके परिवार की समस्या सुनता रहता हूँ। इतना ही नहीं, मैंने अपना मोबाइल नंबर आप सबको उपलब्ध करवा दिया है। आप ही लोगों में से कई लोग मुझे लिखते हैं। उसके अलावा भी मैं जिन जूम प्रोग्राम्स में संदेश देता हूँ वहां से लोग लिखते हैं। उसके अलावा व्हाट्सएप में तमाम सारे ग्रुप्स में मेरे संदेश आते हैं। इन संदेशों में मेरा मोबाइल नंबर दिख जाता है। जब मेरा नाम देखेंगे तो मेरा नंबर दिख जाएगा। इन सब जगहों से लोग मदद के लिए मुझसे संपर्क करते हैं। संपर्क करने वालों में एक बहुत बड़ी संख्या ऐसे पुरुषों और ऐसे स्त्रियों की है जो सुबह पहले तकिए के नीचे से मोबाइल पकड़ लेते हैं, उसके बाद आंख खोलते हैं। और यदि मोबाइल पर कोई संदेश उनको नहीं मिला सुबह सुबह, तो उनकी वही हालत होती है जो शराब के बिना शराबी की होती है। ऐसे बहुत लोग मुझसे कांटेक्ट करते हैं मदद मांगते हुए, मेरी मदद कीजिए, मैं मोबाइल का एडिक्ट हो गया हूं, नशे का आदी हो गया हूं। बहुत सारी बहनें भी पूछती हैं, मैं मोबाइल की आदी हो गया हूं, मुझे क्या करना चाहिए? परेशानी यह है कि जो शराब का आदी है वो शराब पीता है तो वो जानता है कि यह लज्जा की बात है, लेकिन मोबाइल के साथ इस तरह से कोई लज्जा की बात तो जुड़ी हुई नहीं है। इसलिए मैं मोबाइल का एडिक्ट हो गया हूं, मोबाइल का नशा हो गया है, ये पहचानना पुरुषों और स्त्रियों के लिए बहुत मुश्किल है, खासकर स्त्रियों के लिए, इसलिए कि घर में दिन भर सुबह से शाम तक घर का सारा काम करने के बाद थोड़ा समय जो रिलैक्स करने के लिए मिलता है, उस समय मोबाइल आपको जो चाहिए वो प्रदान करता है। हंसना है, हंसी के प्रोग्राम है।
गंभीर चाहिए गंभीर है, अश्लील प्रोग्राम चाहिए अश्लील है, कहानी चाहिए कहानी है। हर चीज प्रदान करने के द्वारा जब आपको नशे में, मोबाइल के नशे का आदि बना देता है तो उसको पहचानना मुश्किल है। पहचानने के बाद उसको छोड़ना मुश्किल है। छोड़ना इसलिए मुश्किल है कि नशा एक बुरी चीज है, इसलिए उसको छोड़ने के लिए हमारे मन में थोड़ा बहुत दृढ़ निश्चय या डिटर्मिनेशन आ सकता है। लेकिन मोबाइल तो मोबाइल है, एक यंत्र है, और इसलिए उसको छोड़ने के लिए एक दृढ़ निश्चय आना बहुत मुश्किल है। ये मैंने आपको एक उदाहरण बताए या दो उदाहरण बताए जिसके द्वारा 21वीं शताब्दी में स्त्रियाँ अपने परिवार को बर्बाद कर रही हैं। बिटिया स्कूल जाने के लिए तैयार है, आप मोबाइल पे पिली हुई हैं। बिटिया कहती है कि मम्मी मैं स्कूल जा रही हूं। जब एक बेटा या बेटी स्कूल जाते हैं तब ब्रदरन परिवारों में, ब्रदरन जो ये जो मूवमेंट है इसके आदिकाल से अधिकतर ब्रदरन परिवारों में एक प्रैक्टिस है, एक आदत है। वो ये है, माँ बाप दोनों हों तो उनमें से कोई एक प्रार्थना करके भेजता है। यदि माँ अकेली हो तो बच्चे को प्रार्थना करके भेजती है। स्कूल जाने से पहले बेटी बोलती है, मम्मी मैं जा रही हूँ। मम्मी मोबाइल पे पिली हुई है, अच्छा तू जा जा, अपना ख्याल रखना। बिटिया चाहती है कि मम्मी आके प्रार्थना करे, लेकिन मम्मी को मोबाइल से फुर्सत मिले तब तो प्रार्थना के बारे में सोचे। तो इस तरह से एक छोटे से यंत्र ने स्त्रियों को इस तरह से अपने जाल में ग्रस लिया है या फंसा लिया है कि वो इस यंत्र के कारण अपने ही हाथों से अपने परिवार को ढा रही है। ये सबका आरंभ कहाँ से होता है? परनिंदा से। परनिंदा आप अपने बच्चों को बर्बाद कर रही हैं। मोबाइल का नशा अपने बच्चों को बर्बाद कर रही हैं। उसके अलावा भी पचासों ऐसी बातें हैं जिनके द्वारा माएँ अपने परिवार को ढा देती हैं। पचासों बातें हैं। जैसे पुरुष चर्च में कोई टेंशन है, घर आता है, बैठ के सोच रहा है, स्त्री उसका टेंशन और बढ़ा देती है। बेटा कॉलेज में कुछ तो लफड़ा करके आया है, घर आता है तो उसको अच्छा परामर्श देने के बदले माँ उसका टेंशन और बढ़ा देती है।
बच्ची कॉलेज में किसी लड़के से उसकी आँखें चार हुई, घर आके माँ को बताया तो बिटिया तू एक विश्वासिन है, एक विश्वासिन के लिए एक अविश्वासी के साथ इस तरह से अंतरंग संबंध सही है क्या? ये पूछने के लिए माँ के पास समय नहीं है। समय नहीं है तो पूछने के बदले नाराज हो जाती है। बेटी तय कर लेती है कि तू मेरी माँ है लेकिन मेरे लिए तेरे पास समय नहीं है। वो लड़का भले ही वो हिंदू है लेकिन वो तो मुझे बहुत समय दे रहा है, भले ही वो मुस्लिम हो मुझे समय दे रहा है, तो वो तुमसे अच्छा वो है जो मुझे मेरे हर बात पर ध्यान देता है। आज लाखों परिवारों में ये हो रहा है। मैं स्वयं ऐसे परिवारों को जानता हूँ जहाँ पर इस तरह की बातें हो रही है। किसकी गलती है? उस माँ की गलती है जो बुद्धिमती होने के बदले दुनिया के चक्करों में फंसकर एक मूढ़ स्त्री के समान व्यवहार करती है। आप पूछेंगे कि मूढ़ स्त्री के समान आपने क्यों कहा? उसके पीछे एक कारण है। कुछ लोग होते हैं जो बचपन से ही मूढ़ता को अपने लिए चुन लेते हैं। कुछ होते हैं जो इन आदतों के कारण इस तरह का व्यवहार करते हैं। उनके बारे में मैं कह रहा हूँ, मूढ़ स्त्री के समान व्यवहार, अपने बेटे को बर्बाद कर दिया, अपनी बच्ची को बर्बाद कर दिया, अपने पति को बर्बाद कर दिया, घर में ना अमन चैन है न शांति है। आज जो बहनें प्रभु का वचन सुन रही हैं उनसे मैं एक प्रश्न पूछना चाहता हूँ। प्रिय बहन, प्रभु का वचन आपको बुद्धिमती बनने का सलाह देता है। आपने उस सुझाव को सुनकर अपने आप को बुद्धिमती बनाने की कोशिश की है या दुनिया के जो तमाम आकर्षक है, आकर्षण है, इन आकर्षणों में फंसकर बुद्धिमती से आप मूढ़ बन गई हैं क्या, जिसके कारण सबसे पहले तो आपने अपने दिमाग को खराब कर लिया और अपने दिमाग को खराब कर लिया तो अपने आत्मिक जीवन को खराब कर लिया।
आपका दिमाग और आत्मिक जीवन चूँकि खराब हो चुका है या हो रहा है, इस कारण अपने ही हाथों से अपने लड़के को बर्बाद कर दिया, अपनी लड़की को बर्बाद कर दिया, अपने पति को बर्बाद कर दिया। यह हर जगह हो रहा है, हर जगह दिख रहा है। लोग बड़ा रोना रोते हैं कि ऐसा है, ऐसा है, ऐसा है, लेकिन अपने स्वयं के गिरेबान में झाँक कर नहीं देखते हैं। इस कारण जो बहनें प्रभु का संदेश सुन रही हैं, उनको मैं फिर से याद दिलाना चाहता हूँ, प्रिय बहन, प्रभु का वचन याद दिलाता है कि बुद्धिमती स्त्री का मूल्य मूंगों से भी अधिक है। मूँगा एक इतना महँगा पत्थर है कि आप में से शायद कभी भी किसी ने उसको देखा नहीं होगा। मेरा इन चीजों के प्रति मेरी रुचि बहुत ज्यादा, इसलिए एक बार मैंने मूँगा अपने जीवन में देखा है, जिसको English में रूबी कहा जाता है। बुद्धिमती स्त्री की कीमत को मूंगों से भी अधिक प्रभु का वचन आंकता है। आपने अपने जीवन को मूंगों से या रूबी से अधिक मूल्यवान बनाने की कोशिश की है, या अपनी लापरवाही के कारण अपने व्यस्त दुनिया के बातों में व्यस्त होकर आपने अपने आप को बर्बाद कर दिया है क्या? पहली बात। दूसरी बात जो मैं आपसे पूछना चाहता हूँ वो ये है, परमेश्वर का भय बुद्धि का मूल है। नीतिवचन में ही, नीतिवचन ही कहता है कि परमेश्वर का भय बुद्धि का मूल है। आप परमेश्वर का भय मानकर जीवन बिताती हैं क्या? आप कहेंगे हाँ ब्रदर, मैं प्रार्थना करती हूँ दिन में। मैंने ये नहीं पूछा कि आप प्रार्थना करती हैं क्या, मैंने ये पूछा कि आप परमेश्वर का भय मानती हैं क्या? आपका बेटा, आपकी बेटी, आपका पति, आपके चर्च में जो लोग हैं उनसे यदि पूछा जाए कि फलानी बहन कैसी है, तो उनका कमेंट या उनकी टिप्पणी क्या होगी? अरे वो परमेश्वर का बहुत भय मानती है, भक्त स्त्री है, यह टिप्पणी होगी। या यह टिप्पणी होगी कि अरे बाप रे, वो तो न्यूज़पेपर है। मैं स्वयं ऐसी बहुत सारी बहनों के बारे में जानता हूँ जिनके पीठ पीछे लोग कहते हैं कि न्यूज़पेपर है। क्यों? इसलिए कि पर निंदा के अलावा उनके पास और कोई काम नहीं है। आपके बारे में क्या कहेंगे?
वस्त्र धारण के बारे में आपके बारे में क्या कहेंगे? मैं ऐसी बहुत सारी बहनों को जानता हूँ जिनका वस्त्र धारण ऐसा है कि देखने वाला शर्मिंदा हो जाए, लेकिन वो अपनी बेटी से उम्मीद करते हैं कि वो बहुत सज्जनता के साथ वस्त्र धारण करेंगे। ये दोनों साथ साथ नहीं चल सकते। तो प्रभु का वचन जब इस बात को कहता है कि बुद्धिमान स्त्री अपने घर को बनाती है, मूढ़ स्त्री अपने हाथों से ढा देती है, तो प्रभु का वचन उसके साथ साथ एक सूचना और देता है, वो ये है कि स्त्री, हर स्त्री, हर born अगेन उद्धार प्राप्त स्त्री को प्रतिदिन प्रतिक्षण लगातार ये कोशिश करनी चाहिए कि वह बुद्धिमती बने, बुद्धिमती बनती जाए और बुद्धिमती बनती रहे, क्योंकि फाइनल नहीं है। जीवन भर आत्मिक जीवन का विकास जीवन भर होता है। कई बहनों का ये बहाना है, सुबह उठती हूँ, बच्चों को भेजती हूँ, वो करती ये करती हूँ, प्रभु का वचन पढ़ने के लिए समय नहीं मिलता है। हम में से हर व्यक्ति प्रभु के वचन की उपेक्षा के लिए पचास बहाने बना सकता है, लेकिन मैं ऐसे बहुत सारी बहनों को जानता हूँ जिन्होंने अपने जीवन की इस जरूरत को समझकर जरूरी नींद में से भी आधा घंटा उन्होंने सैक्रिफाइस किया, त्याग किया, जिससे कि वे प्रभु के वचन का पाठ, मनन और उसमें से जो पाठ मिलता है, उसमें से जो प्रकाश मिलता है, उसको नोट डाउन करें। ऐसे लोगों के जी, उनसे, ऐसे लोगों से बातचीत में ही फर्क पता चल जाता है। उनके बच्चे अपनी माँ के बारे में जो बोलते हैं वो सुन के ही पता चल जाता है कि वो माँ कैसी माँ है। तो बहनों, आज परमेश्वर के वचन में जो दो शब्द यूज किए हैं, इसके संदर्भ में मैं आपसे पूछना चाहता हूं, आप बुद्धिमती बन रही है या मूढ़ बन रही हैं? बुद्धिमती बनती जा रही है, मूढ़ बनती जा रही हैं? जो बच्चियां मेरे संदेश को सुन रही हैं, उनसे मैं एक बात बोलना चाहता हूं। मेरी प्रिय बिटिया, दुनिया का जीवन जो है इसको एक बुद्धिमती स्त्री के रूप में भी बिताया जा सकता है, एक मूढ़ स्त्री के रूप में भी बिताया जा सकता है। और जिस समय हम ऐसा जीवन बिताते हैं उस समय बड़ा आनंद आता है।
बुद्धिमती को अपने जीवन पर बहुत खुशी होती है, लेकिन मूड को भी खुशी होती है, क्योंकि उसे सांसारिक खुशी ज़्यादा पसंद है। लेकिन जो उद्धार प्राप्त स्त्रियाँ अपने जीवन में बुद्धि से बैर करती हैं, मूढ़ता के पीछे भागती हैं, उनको एक बात नहीं भूलना चाहिए, वो ये है कि मनुष्य के लिए एक बार मरना और उसके बाद न्याय होना नियुक्त है। इसलिए प्रिय बिटिया, कल को तुम्हारा न्याय होगा, तुम प्रभु के सामने क्या मुँह लेकर खड़ी होगी। उसके साथ साथ एक चीज़ और, देखो, तुम शायद दस साल की, पंद्रह साल की या बीस साल की होगी। यदि ऐसा है तो अभी साठ सत्तर साल और जीना है। शादी होगी, बच्चे होंगे। ये जो साठ सत्तर साल है, इन साठ सत्तर सालों में परिवार की ज़िम्मेदारी, पति के साथ स्नेह, बच्चों के साथ स्नेह, ये सब कार्य करने के लिए और आ, तुमको जिस कार्य के लिए प्रभु ने बुलाया है उस कार्य में विश्वास योग्यता, इन सब के लिए ज़रूरी है कि तुम बुद्धिमती बनो। इसलिए प्रिय बेटियों, मैं तुमको याद दिलाना चाहता हूँ, पहली बात, बुद्धि का, एक विश्वासी के लिए बुद्धि का स्रोत है परमेश्वर का वचन। उसको नियमित रूप से पढ़ो। एक डायरी हमेशा पास रखो। आप कहेंगे, तुम कहोगी कि मैं तो बहुत छोटी हूँ अंकल। अरे छोटा, छोटी उम्र में ही तो डायरी रखने की आदत डालनी चाहिए। मुझे बहुत अफसोस है कि मुझे ये बात किसी ने नहीं बताई थी, लेकिन जब मैं नाइन्थ में पढ़ रहा था तब मेरे एक अध्यापक ने, गैर मसीह अध्यापक ने ये बात कही कि अपने साथ एक थैला, थैले में एक पुस्तक, एक डायरी, एक पेन रखने की आदत डाल लो और जो भी बात तुमको दिन में मन को स्ट्राइक कर जाती है वो सब नोट करते चले जाओ। नाइन्थ क्लास से मैंने आदत डाल ली थी कि हमेशा हाथ में एक थैला, एक किताब, एक डायरी और एक पेन रखूँगा। और नाइन्थ से मैंने इन बातों को नोट करना शुरू किया। इसलिए मुझसे मत बोलना कि अंकल अभी तो हम स्कूल में ही हैं, यही तो सर्वोत्तम उम्र है और उसका मुझे बहुत जो है फायदा मिला। मैंने ये जो किया तुमको भी मिलेगा बिटिया, इसलिए ये आदत डाल लेना। तो आज हमने इस पद के अध्ययन को समाप्त कर दिया है। हर बुद्धिमान स्त्री अपने घर को बनाती है, हर मूढ़ स्त्री अपने ही हाथों से उसको ढा देती है। प्रभु करे कि आज जो लोग प्रभु का वचन सुन रहे हैं, इनमें ऐसा, ऐसी कोई बहन ना निकले जो अपने ही हाथों से उसको ढा रही हो। प्रभु मदद करे कि आप।
अपने स्वयं के हाथों से अपने घर का निर्माण कर सकें। प्रभु के नाम की स्तुति हो।
प्रिय दोस्तों, मुझे पूरा यकीन है कि शास्त्री जॉनसन सी फिलिप के आज के इस बाइबल प्रवचन द्वारा आपको बहुत अधिक अनुग्रह मिला होगा। शास्त्री जी बाइबल के हर पहलू पर बहुत ही सरल एवं सहज भाषा में प्रवचन के लिए जगत प्रसिद्ध हैं। उनका कोई भी प्रवचन आपसे छूट न जाए, उसके लिए इस पाठ्यमाला को SCBRIBE कर लें। SCBRIBE करना बहुत ही आसान है। इस वीडियो के नीचे एक SCBRIBE बटन दिखता है, पहले उसे क्लिक कर दें। उसके बाद उसके पास जो घंटी का निशान दिखता है उसे क्लिक कर दें। बस हो गया काम। अब जैसे ही हम कोई नया वीडियो पोस्ट करेंगे तो आपको अपने आप सूचना मिल जाएगी। इतना ही नहीं, हर नया सब्सक्राइबर हमको बहुत अधिक प्रोत्साहन देता है। जय मसीह की।